एक शांत जंगल में एक छोटा लड़का जिसका नाम लियो था धीरे धीरे पेड़ों के बीच टहल रहा था। वह हमेशा जिज्ञासु और साहसी था, अपने गांव के पीछे के जंगलों में खोज करता रहता था। एक दिन दोपहर में जब सूरज की किरणें पेड़ों के बीच से छन रही थीं, लियो ने कुछ अद्भुत देखा। एक बड़ा पांडा जो बांस के झुरमुट के पास आराम से लेटा हुआ था। पांडा ने अपने मुलायम काले और सफेद फर के साथ ऊपर देखा जब लियो सावधानी से उसके पास पहुंचा। डर की बजाय दोनों के बीच केवल शांति थी। लियो ने अपनी जेब से एक छोटा सेब निकाला और पांडा की ओर बढ़ाया। पांडा ने अपने पंजे से धीरे से सेब लिया और खुशी खुशी खाने लगा। दोनों साथ बैठकर जंगल की खूबसूरती का आनंद लेने लगे। पांडा ने लियो को जंगल के और अंदर की ओर ले जाया, जहां उसने छिपे हुए झरने, चमकीले फूल और गुप्त रास्ते दिखाए, जिन्हें केवल जंगल का सच्चा दोस्त ही जान सकता था। जैसे जैसे सूरज ढलने लगा और आकाश नारंगी हो गया, लियो को एहसास हुआ कि उसने सिर्फ एक खूबसूरत जगह नहीं, बल्कि एक जीवन भर का दोस्त भी पा लिया है। आखिरकार लियो ने पांडा से विदा ली, यह जानते हुए कि वह फिर से इस जादुई कोने में लौटेगा। पांडा धीरे धीरे बांस के झुरमुट में गायब हो गया और लियो के दिल में एक ऐसी कहानी छोड़ गया जिसे कोई यकीन नहीं करेगा।